नमस्कार दोस्तों और आज बात करेंगे हल्दीरान नमकीन के बारे में देखे हल्दीरान नमकीन नमकीन का एक ऐसा ब्रैंड जिसे 1937 में गंगा अगरवाल ने एक स्नेक्स फैक्टरी में काम करने के दौराइं शुरू किया और अगर मैं बात करू हल्दी रान नमकीन की अमेजिंग सक्सेस की तो देखे 1937 में इसे शुरू किया और 2022 तक ये ब्रैंड इतना सक्सेसुल बन चुका है कि इसकी सक्सेस का इडिया इस बात से लगा सकते हैं कि एक नमकीन ब्रैंड का टर्न ओवर लगभग 5000 करोड से जादा हो चुका है 2019 के अंदर ये इंडिया की फॉब्स की रिच लिस्ट के अंदर एंट्री मार चुके थे अगर मैं बात करू इनके स्टेप बाइ स्टेप लड़ार सक्सेस की तो देखे 1937 के अंदर एक नॉर्मल स्नेक्स की तरह हल्दी राम ब्रैंड को शुरू किया गया लेकि क्योंकि ब्रैंड के अंदर क्वालिटी प्राइज और कॉम्पिटीटर का इन्हें बहुत बड़ा एडवांटेज मिल रहा था इसलिए 1946 से लेकरके 1950 के आते आते इन्होंने पहली शॉप कॉलकता के अंदर खोल ली थी बात अभी भी सेन थी कॉम्पिटीटर जादा थे नह क्वालिटी और प्राइस काफी रीजनेबल दी इसलिए 1980 के आते आते इन्होंने नाधपूर और डेली जैसे बड़े मार्केट के अंदर भी अपनी फिजिकल शॉप को खोलके अपने सक्सेस के जंडे गारना शुरू कर दिया था लेकिन 1980 के टाइम प्रेड में गंगा अग ब्राइंड में डिस्प्यूट नाओ लेकिन वो कहते हैं ना होनी को कोई टाल नहीं सकता और ठीक वैसे हुआ डेली फैमिली ये हल्दी राम का टाइटल जीच चुकी थी बेरहल अगर मैं बात करूँ हल्दी राम की सक्सेस की तो आज की डेट में हल्दी राम लगबख सितर से जादा अलग-अलग वेराइटी के आफर्स प्रोड़क मार्केट में लेकर आते हैं इसमें इनके स्नैक्स इनके बेवरेजेश इनवालड एंफ्रोजन मील इनवालड और कहीं सारे तरह की रेट्ट सर्विसेज भी इनवालड अगर मैं बात करूँ हल्दी राम के नए जॉयंट वेंचर की तो देके डेली के अंदर काम करने वाले वोर्ड ब्र्स अबलार्जेस बेकरी चेईन पोर